So, Hello guys, कैसे हो आप लोग त्यार? आज किस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कैसे आप लोग अपने short gameplay वीडियो को edit कर सकते हो like TGR, NRZ के जैसा जैसे कि उनके वीडियो में trending, background, music, sound effect and जो quality रहती है वो आप लोग कैसे कर सकते हो वो सब मैं आप लोग को इस वाले वीडियो में समझा दूँगा सो आर वीडियो को फूरा end तक देखना वीडियो स्टार्ट करने से पहले सब ये लोग वीडियो को like और चैनल को subscribe कर देना सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप लोग को आ जाना है कायन मास्टर एप्लिकेशन में और इधर आने के बाद में आप लोग 108 वीडियो के साइज को select कर लेना और आप लोग का जो भी gameplay है जहां पे आप लोग ने 1v3 या 1v4 किया है उस वाली clip को आप लोग को लेके आ जाना है सो मैंने बस यहां पे एक छोटी से clip रखी है जहां पे मैंने दो किल्क किया है आप लोग अपनी clip को import कर लेना ठीक है सो उसके बाद में आप लोग अपनी video पे click करो और आप लोग को आना है pen and zoom में ठीक है अब आप लोग को इस equal वाले sign पे click कर देना है सो यहां पे हमारे सामने कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा ठीक है अभी आप लोग को video पे फिर से click करना है और आप लोग को आना है mixer में और mixer में आने के बाद में आप लोग को यहां पे 50% कर लेना है मतलब audio गो ठीक है तो मैं आप लोग को आना है back और अब आप लोग को जो sound effect है उसको आप लोग को अपने gameplay के हिसाब से use करना है जैसे कि अभी मेरा जो character है वो यहां पे भाग रहा है तो आप लोग को sound effect को लगाना है यहां पे और TGR NRJ की videos में मतलब जो sort video है उनमें जितने भी sound effect यूज होते है उनका पूरा pack मैंने आप लोग के लिए बना लिया है तो वो आप लोग को description में मिल जाएगा वहां से download कर लेना तो मैं यहां पे आजाओंगा audio में और यहां पे गईसा आप लोग को folder में आना है और यहां पे गईसा आप लोग को pack मिल जाएगा जहां पे आप लोग को सारे sound मिलेंगे जो कि TGR NRJ के sort video में यूज होते है वो सभी आप लोग को यहां पे मिल जाएगे ठीक है तो अभी जो हमारे gameplay है उसमें जो character है वो यहां पे run कर रहा था तो मैं यहां पे sound effect को देख ले अपनी boys के इसाब से रखना सुमें इसको इतना कुछ रखूंगा और जहां तक आप लोग भाग रहे थे वहां तक आप लोग रखना सुमें starting मैं भी इसको थोड़ा सा कट करूँगा क्योंकि यहां पे थोड़ा सा यह मतलब sound नहीं है इधर और यहां पे जैसे कि यह भाग किया है तो यहां पे भी आप लोग sound add कर लेना ठीक है जो भी आप लोग को सही लगे आप लोग की gameplay के हिसाब से वाकी आँगे जैसे कि मैं यहां पे run कर रहा हूं और सामने से जो enemy है वो या damage दे रहा है या कुछ भी कर रहा है तो यहां पे आप लोग और sound effect को लगा सकते हो और sound effect को आप लोग को कहां पे लगाना है कैसे लगाना है इसका और idea चाहिए तो आप लोग TGR NRZ की जो वीडियो रहते हैं उनको एक बार जरूर से देखना तो आप लोग को खुद से पता लग जाएगा कि sound effect को आप लोग को कहां पे यूज़ करना ठीक है तो जैसे कि मैं इस वाले sound effect को यूज़ करूँगा और जो इसका audio है उसके आप लोग को मतलब कम कर लेना है उसको पूरा वाह मत रखना कम करके रखना सो ऐसा आप लोग sound effect यूज़ कर सकते हो ठीक है मैंने आप लोग को एक दो समझाए हैं बागी आप लोग अपने वीडियो के हिसाब से कर लेना ठीक है सो अब आप लोग करना है voice over उसके लिए आप लोग record वाले option पर आ जाना और start वाले button पर click करके आप लोग अपने gameplay के साब से voice over करना है जैसे कि यहाँ पर मैं भाग रहा था और मुझे मिल चुका है NME यहाँ पर मैंने इसको kill किया और side में एक और NME मिल चुका है ऐसा कुछ आप लोग voice over कर लेना और sound effect भी गाइस मैंने आप लोग को add करना बता दिया है ठीक है तो यहाँ पर आप लोग के दो काम हो चुके है तो अब आप लोग को add करना है background music और जो background music रहता है जो TGR NRZ यूज करते हैं या कोई भी बाकी creators है जादतर copyright claim बाले background music यूज करते हैं क्योंकि short videos यार उतना कुछ earning नहीं होता है ठीक है तो आप लोग भी यार copyright claim बाले यूज करो जो trending में चलते हैं और बो भी गईस मैं आप लोग को description में दे दूँगा वहाँ से download कर लेना और जब आप लोग मतलब background music को add करोगी तो उनका जो मतलब sound रहता है उसको आप लोग 10 से 20 के बीच में ही रखना ठीक है इससे जादा मत रखना अगर आप लोग को थोड़ा सा कम लगता है तो आप लोग 25 तक जा सकते हो उससे ज्यादा मत करना तो जैसे आप लोग इतना कर लो भी तो आप लोग का sort video यहाँ पे edit हो जाएगा ठीक है और अब बात आती है quality की तो उसके लिए कई से आप लोग आगे तक video देखना सबसे पहले इतना जैसे ही काम कर लो आप लोग तो आप लोग अपनी video को कर लेना है save तो video save करने के बाद में आप लोग को wink application को open कर लेना है और यहाँ पे first option आप लोग को मिल जाएगा quality restoration का सो आप लोग इस पे click करो और जो video अभी हमने save किया था उसको आप लोग को select कर ले ज्यादा enhance हो चुकी है जैसे कि TGR NRJ PC से करते हैं Sam हमने guys Android से काफी ज्यादा increase कर दी है तो यह है guys हमारी पहले की quality और अब यह वाली quality हो चुकी है तो आप लोग देख सकते हो और अभी guys हम और भी करने वाले हैं तो आप लोग save वाले option पे click कर देना और यहाँ पे आप लोग कर लेना देन जो code rate है उसको आप लोग कर लेना हाई ठीक है और जो उपर resolution आप लोग को मिलता है इसको आप लोग फुल कर देना और अब आप लोग अपनी वीडियो को save कर लो सो आप लोग की जो वीडियो है वो पूरी guys TGR NRJ के जैसी बन चुकी है हमने इस वीडियो में sound effect add किया background music add किये और जो voiceover थी वो की साथ में जो quality की problem रहती थी आपको वो भी guys solve हो चुकी है तो ऐसा करके आप लोग professional short video edit कर सकते हो TGR NRJ के जैसा